नमस्कार दोस्तों, मैं Pranav आप सभी का स्वागत करता हूं अपने MUHURAT TRADING वाले सेशन की वीडियो के अंदर में। वीडियो चालू करने से पहले जैसे आप सभी को पता है आज दिवाली है, तो सबसे पहले happy Diwali to all of you. मेरे तरफ से आपके पूरे परिवार को ढेर ढेर बधाइयाँ। मैं भगवान से ही गुजारिश करूंगा कि आप इस साल बहुत मंगलमय रहे, आपकी सेहत बहुत अच्छी रहे और आप इस साल बहुत अच्छा पैसा कमाएं। सो दोस्तों, इसी नोट के साथ में अब वीडियो को चालू करते हैं। क्या है MUHURAT TRADING के अंदर में कुछ सेशन अच्छा बन रहा है नहीं बन रहा है उसके बारे में बात करते हैं। तो सबसे पहले मैं आता हूं nifty के चार्ट पे। तो सर ये nifty का चार्ट हमारे सामने आया है और दिवाली के उपलक्ष्य में मार्केट ने बढ़िया रैली बनाई थी और मैं आपको पहले ही बोल गया था, वैसे हम लोगों ने लास्ट वीक के वीडियो में प्रॉपर analysis करके गए हुए थे हम कि ये दिवाली का फायदा उठा के यहाँ से ऊपर की तरफ में चाल कंटिन्यू रख सकता है। ठीक है, तो ये वाला जो प्रॉपर वीडियो बना रहा हूं that is specific for today only. फिर रात में आपके लिए एक और वीडियो आएगा जिसके अंदर पूरे हफ्ते की बात करी जाएगी for Tuesday, Thursday and Friday. ठीक है, तो अभी जो सेटअप बन रहा है उसके लिए मैं एकदम छोटे टाइम फ्रेम के अंदर में जाने के लिए ज्यादा इंटरेस्टेड हूं। अब सर अगर आपने MUHURAT TRADING में इसके पहले कभी भी काम किया होगा, आपको एक चीज हमेशा पता होगी कि टोटल सेशन एक घंटे का होता है। उस एक घंटे के अंदर में आपको सबसे पहले प्रायोरिटी देनी है पहले पांच मिनट की कैंडल को। मैं आपको सेटअप बता के जा रहा हूं। एक बार एसजीएक्स nifty को अगर हम देखते हैं अराउंड 834 के आसपास में मुझे अभी करंटली दिखा रहा है। ठीक है, तो अगर ये 834 के आसपास दिखा रहा मतलब इन्हीं लेवलों के आसपास में दिखा रहा, मतलब ये बड़ा गैप अप हो रहा है। तो मेरा ऐसा हमेशा का ऑब्जर्वेशन है, जब कभी भी मार्केट एक सर्टन लिमिट से ज्यादा गैप अप खुलता है तो हम ये देखते हैं कि पहले पांच मिनट के अंदर में एक तो बड़ी रेड कैंडल बन जाएगी या तो एक बड़ी ग्रीन कैंडल बन जाएगी। और अगर उसका फॉलो थ्रू आता है, जिस जो भी कैंडल बनी है उसका फॉलो थ्रू मिलता है, तो एंड तक एक तो मार्केट साइडवेज हो जाएगा और उसी टोन में रहेगा, या फिर मार्केट वहां से कांस्टेंट नीचे की तरफ में गिरना चालू करता है। या अगर ट्रेंड ऊपर की तरफ का है, पहली पांच मिनट कैंडल बड़ी बनती है और वहां पे प्रॉफिट बुकिंग नहीं आती है, तो मार्केट पूरे घंटे के अंदर में एक तो साइडवेज रहेगा और फिर एंड में तोड़ेगा, या वो पहली कैंडल के बाद में उसका फॉलोअप मिलना चालू हो जाएगा। तो अगर मैं आपको चार्ट पे उसको समझाऊं तो मैं जिस चीज की बात ये कर रहा हूं, समझ लो हम 800 के आसपास में खुलते हैं, तो ये जो पहली पांच मिनट की कैंडल जो बनती है, देखो MUHURAT TRADING के दिन ना आपको वैसे भी ट्रेड नहीं करना चाहिए, आपके सेंटिमेंट्स खराब हो जाते हैं। दिवाली का जो फेस्टिवल है अगर लॉस हो गया तो आप उसको दिल से लगा लोगे। तो क्या है, एक्चुअली पूजा है, ये चार्ट्स की पूजा है कि आप जिस चीज से पैसा बना रहे हो, लक्ष्मी माता जो भी आपके पास आ रही है उसके लिए आप एक अच्छा इन्वेस्टमेंट कर रहे हो long term के पर्सपेक्टिव को दिमाग में रख के, तो आप वो स्टॉक्स उठा रहे हो। तो अब जो स्टॉक्स उठाने चाहिए, मेरे रडार में तीन स्टॉक है। लास्ट ईयर भी मैंने आपको स्टॉक्स दिए थे, तो इस साल भी मैं आपको मैं तीन स्टॉक्स देने वाला हूँ, तो उसके लिए रेडी रहिएगा। मैं इंस्टाग्राम पे लाइव आऊँगा, वहाँ पे मैं आपको within two to three minutes आपको वो स्टॉक्स दे के जाऊँगा, तो आप अपने पोर्टफोलियो के अंदर में long term के लिए उसको बढ़िया से ऐड कर सकते हैं। मैं भी उसको ऐड करने वाला हूँ। तो अब रहती बात nifty bank nifty की, तो आप यहाँ पे ध्यान रखिए, अगर पहले डिस्कशन हम nifty का कर रहे हैं, nifty के पास में मेरे हिसाब से जगह अच्छी ऊपर जाने के लिए, तो इस अगर मान लो eight hundred, eight hundred, eight twenty, eight thirty के आसपास में ओपन होता है, तो हम लोगों ने अक्सर ये देखा कि अगर पहली कैंडल ग्रीन बन गई, अगर इसको ऊपर जाना है तो ये दो तरीके का पैटर्न हमेशा बना के जाता है। पहला, पहली पांच मिनट कैंडल बन गई और बाकी का पूरा टाइम धीरे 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 ऊपर की तरफ में निकल जाएगा, या पूरा आखिरी के पंद्रह मिनट तक ये ऐसा साइडवेज ही रहेगा और आखिरी के पंद्रह मिनट में सात बजे से लेके सवा सात के बीच में सीधा ऊपर रॉकेट बनाता है। Same goes to the down side, अगर ये रेड कैंडल बनी है तो धीरे धीरे कर करके प्रॉफिट बुकिंग आ जाएगी और इस लेवल तक आ जाएगा sixteen, uh, sorry, seventeen thousand six seventy के आसपास में, या पूरा टाइम साइडवेज रहेगा, प्रीमियम खाएगा और यहां से नीचे गिरेगा। अब आप बोलोगे सर आपको क्या लग रहा है यहां से होने की? सर देखो, MUHURAT TRADING है, मेरे लगने नहीं लगने से कुछ नहीं होना है, इस वाली चाल को मैं बिल्कुल भी नहीं पकड़ सकता हूं कि क्या बन सकता है। पर एक मैं आपको पॉइंट बता के जा रहा हूं, आज छुट्टी थी मार्केट को और, अ, सैटरडे संडे को मार्केट को छुट्टी थी, और ये बात मैं वीकली वीडियो में आपको शेयर कर चुका हूं। अब मार्केट जो खुलना है वो डायरेक्ट कल खुलेगा, फिर वेनसडे वाले दिन छुट्टी है। तो सर प्रीमियम्स के रेट तो फ्राइडे के दिन बहुत महंगे थे, तो मान लो मार्केट गैप अप खुल रहा है तो सर पुट की वैल्यू मेरे हिसाब से सिक्सटी परसेंट के आसपास में डीके हो चुकी होगी, कॉल की वैल्यू उतनी ही परसेंट बढ़ चुकी होगी, थोड़ा ज्यादा भी बढ़ सकती है। तो जो भी लोग ओवरनाइट पोजीशन लेके आए होंगे शायद यहाँ पे प्रॉफिट बुकिंग कर सकते हैं। अगर ये प्रॉफिट बुकिंग करता हुआ दिखता है तो पहले पांच दस मिनट रुक जाना आप, मतलब सवा छह से साढ़े छह, पंद्रह मिनट रुक जाओ ज्यादा से ज्यादा। अगर आपको लग रहा है कि कुछ क्लियर ट्रेंड नहीं मिल रहा है तो सर ये सवा छह बजे तक आपको कंफर्मेशन बता देगा कि मैं क्या काम करने वाला हूं। सर अब जैसे मैं एक trader हूं, मेरे सामने कुछ अपॉर्चुनिटी है तो मैं पहले पांच मिनट को प्रेफरेंस में रख के ट्रेड करने वाला हूं। पर्सनल ट्रेड रहेगा ये, मैं किसी मेंबर्स को वगैरह यहाँ पे नहीं देने वाला हूं, क्योंकि क्या है ना, मैं खुद पर्सनली ट्रेड करना चाह रहा हूँ, बाकी लोगों को दूंगा फिर उनके सेंटिमेंट्स उसके हिसाब से हिलेंगे, तो क्यों ऐसा करना है। तो अगर आप इंटरेस्टेड हो तो आप मेरे सेटअप को फॉलो कर सकते हो और आप उसके अंदर में ट्रेड कर सकते हैं। तो अभी एक घंटे बाद हमारा मार्केट चालू हो जाएगा, प्री ओपन चालू हो जाएगा छह से सवा छह, सवा छह से हम सवा सात तक बैठे रहेंगे। प्लस I think पौने आठ बजे से ग्रहण भी लग रहा है, तो आपको घर की पूजा में भी ध्यान देना चाहिए। तो अगर आप मान लो सात बजे के आसपास में पूजा चालू करते हो तो पौने आठ तक खत्म हो जाएगा। मोटा मोटी आपके पास में six fifteen to seven o'clock तक का टाइमिंग है। तो अगर आप सिक्स फिफ्टीन टू सेवन के अंदर में आप देखते हो तो पहले पांच से सात मिनट आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। फॉलोअप मिलना चालू होता है जिस भी तरफ का, आप उसको प्ले आउट कर सकते हो, nifty में आपको अच्छा बनेगा। अब मैं आपको एक हिंट दे रहा हूं, अगर किसी कारण से देखो बनना तो इन्हीं सेटअप्स में से है सर, ये जो चार सेटअप दिए ना मैंने आपको, इसी में से फॉलो किसी ना कोई एक चाल हंड्रेड परसेंट इसी में से बनना है। ऊपर जाना है तो ऊपर के दो बन जाएंगे, दोनों में से एक बन सकता है, नीचे आना दोनों में से एक बन सकता है। अब दिवाली है, <clears throat> अगर nifty चाह रहा है या मार्केट चाह रहा है कि 18,000 का लेवल आज दिवाली के दिन टच हो जाए, तो सर ये फिर कांस्टेंट पहली पाँच मिनट के बाद में इसका फॉलोअप आपको मिलता रहेगा। और ये सत्रह आठ सौ के आसपास अगर अभी प्राइस दिखा रही है, आठ सौ, आठ सौ तीस जो भी रेट दिखा रहा है, यहाँ से सर फिर ये सीधा करते करते अठारह हजार को मत्था टेक सकता है। पॉसिबिलिटी है, क्योंकि चार्ट बुलिश है ना, सब लोग ट्रैप है, तो ये कर सकता है। तो पुट की वैल्यू जो है मेरे हिसाब से पूरी ही खत्म हो जाएगी, ऑलमोस्ट सेवेंटी परसेंट के आसपास में उसमें डीके बन जाएगा फिर, ठीक है। तो फिर क्या होगा, ट्यूसडे आता है, फिर अगले हफ्ते छुट्टियां है, मतलब इस हफ्ते अपनी और एक छुट्टी है वेडनेसडे वाले दिन, तो इसका फायदा उठा के मार्केट काम कर सकता है। nifty का सर ये सेटअप बन रहा है, अठारह हजार को मद्देनजर रखिएगा, अठारह हजार के ऊपर नहीं जाना है, सत्रह हजार आठ सौ के आसपास में खुल के यहाँ तक गैप फिलिंग तक फिर ये धीरे धीरे आ जाएगा सेवेंटी थाउजेंड सिक्स सेवेंटी के आसपास में, ठीक है। अब बात करते हैं bank nifty की। मेरे हिसाब से bank nifty का मेजर जो काम है ना वो खत्म हो चुका है, क्योंकि इसने देखो पहले ही trending काम कर दिया है और यही जगह इसकी अटकने की थी। और इसके पास में फोर्टी वन थाउजेंड का जो लेवल है ये बहुत बहुत ही इंपॉर्टेंट क्रूशियल लेवल है, साइकोलॉजिकल रेजिस्टेंस भी है। एक बार मैं bank nifty का बड़ा चार्ट देखना चाहता हूं, तो अगर आप यहां देखेंगे सर bank nifty का मेजर काम यहां तक तो हो ही चुका है फोर्टी वन थाउजेंड के आसपास में। अब यहां से इसको अगर कुछ नया काम करना भी है तो इसके बाद में सीधा टारगेट फिर फोर्टी टू थाउजेंड का है। उसके पहले अगर मैं इंपॉर्टेंट लेवल आपको बताऊं तो फोर्टी वन थाउजेंड सेवन हंड्रेड का लेवल निकल के आता है। तो अगर मैं फोर्टी वन थाउजेंड सेवन हंड्रेड पे एक लाइन बनाने की सोचता हूं, मान लो ये फोर्टी वन सेवन हंड्रेड पे आ, मैंने एक हॉरिजॉन्टल लाइन बना दी। अब अगर यहाँ पे nifty अगर उतना ओपन हो रहा है और bank nifty का जो ऑल टाइम का काम हुआ है सब अगर यहाँ पे काम हुआ है, let me just come to one hour chart, one hour में आपको थोड़ा क्लियरली दिखेगा। सर ये टोटल अगर हमारा काम हुआ है, ये ऑल टाइम हाई हमने एक बार लगाया था छब्बीस अक्टूबर को, उसके बाद में हम अभी वापस उसी लेवल पे आए हैं। तो अगर ये दो बार तीन बार टेस्ट हो चुका है तो फिर ये लेवल कट ऑफ हो जाएगा। अगर जो भी मेरे से सीखे हुए उनको पता होगा, मैंने आपको हमेशा बोला है कि रेजिस्टेंस या सपोर्ट तीन बार तक मेरे लिए वैलिड है। एक बार यहाँ काम हो चुका है, दूसरी बार डबल टॉप बना के मारा तो दूसरी बार यहाँ पे, तीसरी बार यहाँ पे हो चुका है, चौथी बार आएगा तो सर फिर ये लेवल टूटेगी। तो फिर यहाँ पे भी साइकोलॉजिकल लेवल क्या आ रहा है, फोर्टी टू थाउजेंड। तो अब अगर वहां पे हम आठ सत्रह आठ सौ के आसपास में खुल रहे हैं तो मेरे हिसाब से ये भी आपका यहाँ से आठ सौ नौ सौ पॉइंट ऊपर में तो खुल ही सकता है। मतलब ये आप पकड़ लो ना forty one five hundred, forty one six hundred के आसपास में खुल सकता है, forty one seven seven hundred ये इसका माना हुआ रेजिस्टेंस है। तो अगर ये इसको काटता है तो फोर्टी टू थाउजेंड के आसपास में आके यहाँ ये फंसेगा फिर। तो अब इसमें अगर मैं रिस्क टू रिवॉर्ड देख रहा हूँ उतना मुझे खास अच्छा नहीं लग रहा है। फिर भी आप खेलना चाहते हो फंडा will be same. पहली जो पांच मिनट की कैंडल बनी उसका फॉलोअप बनता है तो सर ये फोर्टी वन सेवन हंड्रेड पहला टारगेट हो जाएगा, दूसरा टारगेट फोर्टी टू थाउजेंड के आसपास में बन जाएगा। जाना है तो ये एक सीधा स्टेप में फॉलोअप बना सकता है या फिर ये साइडवेज होके एंड में पंद्रह मिनट में ऊपर खींच सकता है। नीचे गिरना है कहीं पे भी खुले, इसका सबसे पहला सपोर्ट फोर्टी वन थाउजेंड वन हंड्रेड के आसपास में बनता है। तो यहां तक ये बिल्कुल आ सकता है। गिरने का दो तरीके हैं, एक तो सीधा धीरे धीरे पांच मिनट कैंडल बना बना के नीचे गिर जाओ, या पूरा टाइम फोर्टी फाइव मिनट साइडवेज रहो और आखिरी के पंद्रह मिनट में ड्रॉप मार दो। बस सर यही दो तरीके हैं काम करने के nifty में और bank nifty के अंदर में। तो अब मेरा व्यू क्या रहेगा, मेरा व्यू रहेगा अगर आप इंट्राडे करने का सोच ही रहे हो, आप एक घंटे का ट्रेडिंग करने का सोच ही रहे हो, तो nifty में करो, bank nifty में थोड़ा सा सेटअप रिस्क टू रिवॉर्ड सही नहीं रहेगा। इसके अलावा कोई टेंशन वाली बात नहीं है, अगले हफ्ते का व्यू मेरा रात में आ जाएगा, तो आप बढ़िया फैमिली के साथ में टाइम स्पेंड करिएगा। ज़्यादा वीडियो को लंबा नहीं करता हूँ, वीडियो को देख लीजिएगा और फिर मैं मिलता हूँ आपसे बहुत ही जल्द नौ, साढ़े नौ, दस बजे के आसपास में। तो अपन कल का व्यू, पूरे हफ्ते भर का व्यू डिस्कशन वहाँ पे कर लेंगे। दिवाली का ऑफर चल रहा है, पहले बता दे रहा हूँ, जो भी लोग इंटरेस्टेड है दिवाली का ऑफर बिल्कुल ले सकते हैं सर। कल का आखिरी दिन है, कल के बाद में ऑफर खत्म हो जाएगा और प्राइजेस भी बढ़ने वाले हैं। वन मंथ के अंदर ये जो प्राइजेस चल रहे हैं, one month, three month, six month, one year, आप इसके अंदर बेनिफिट उठा सकते हैं। इसके अंदर मैं bank nifty, nifty के पेड कॉल्स के अंदर मैं काम करता हूँ, तो आप मेरे साथ में काम करना चाहते हैं, ये इसके चार्जेस है सर। और पोर्टफोलियो बिल्डिंग के अंदर में कभी भी ऑफर नहीं होता, ये लास्ट टाइम ऑफर दे रहा हूँ मैं। तो ये बास्केट अगर आप मेरे थ्रू लेना चाहते हैं, सिक्स स्टॉक्स की बास्केट भी तो proper buying level, stop loss and target आप बिल्कुल ले सकते हैं सर। उसके charges for tomorrow, till tomorrow काम है सर, ये आज और कल दो दिन आपके पास में बच गए हैं, उसके चार्जेस sir six thousand rupees for one time investment. चलो सर, मिलता हूं मैं आपसे वंस अगेन। हैप्पी दिवाली आपको और आपके पूरे परिवार को। आपका आशीर्वाद और प्रेम मेरे साथ ऐसे ही बना के रखिएगा। मिलता हूं मैं आपसे बहुत ही जल्द अगले वीडियो में। नमस्ते।